किसी भी वाहन का सबसे महत्वपूर्ण फीचर या जो फंक्शन होता है वो होता है उसका ब्रेकिंग सिस्टम। अगर ब्रेकिंग सिस्टम किसी भी गाड़ी का ठीक से काम ना करे तो वो गाड़ी दुर्घटनाग्रस्त हो जाएगी, इसमें कोई डाउट नहीं है। ठीक इसी प्रकार ट्रेन का भी जो सबसे महत्वपूर्ण फीचर होता है या जो सबसे महत्वपूर्ण पार्ट होता है या हिस्सा होता है वो होता है उसका एयर ब्रेक सिस्टम। ट्रेन का अगर एयर ब्रेक सिस्टम काम ना करे तो ट्रेन एक्सीडेंट हो जाएगा, बहुत बड़ी दुर्घटना हो सकती है। इसलिए एयर ब्रेक सिस्टम काफी इंपॉर्टेंट होता है। मैं हूं फैयाज और आप देख रहे हैं Sabkuch sikho। आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लाया हूं ट्रेन के एयर ब्रेक सिस्टम से रिलेटेड कुछ बेसिक सवाल और जवाब, ऐसी जानकारियां जो एक आम रेलवे एम्प्लॉय के पास होनी चाहिए अगर वो C&W से जुड़ा हुआ है तो। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए हम शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं पहला सवाल। जो हमारा पहला सवाल है वो है, एक ICF कोच में ब्रेक सिलेंडर की संख्या कितनी होती है। और ये काफी इंपॉर्टेंट चीज है कि एक कोच के अंदर ब्रेक सिलेंडर की संख्या कितनी होती है। यहाँ पे ICF कोच की बात हो रही है और एक ICF कोच में ब्रेक सिलेंडर की संख्या 4 होती है। यहाँ पे पूरे एक कोच की बात हो रही है, एक बॉगी या फिर एक ट्रॉली की नहीं। और एक पूरे कोच में 4 ब्रेक सिलेंडर होते हैं ICF कोच के अंदर। और अगर बॉगी या फिर ट्रॉली की बात की जाए तो पर ट्रॉली 2 ब्रेक सिलेंडर लगे होते हैं। ICF कोच में जो ब्रेक सिलेंडर लगे होते हैं उनको BMBC भी कहते हैं, बॉगी माउंटेड ब्रेक सिलेंडर। और ये हर बोगी पे 2 होते हैं, यानी कि हर ट्रॉली पे 2 होते हैं और इनका शॉर्ट फॉर्म BMBC होता है। तो एक ट्रॉली के ऊपर 2 होते हैं, तो कुल मिला के एक ICF कोच के अंदर 4 ब्रेक सिलेंडर होते हैं। चलते हैं अपना दूसरा सवाल देखते हैं। एक ICF कोच में ब्रेक शू और ब्रेक पैड की संख्या कितनी होती है, यानी कि पूरे कोच की बात हो रही है, एक ट्रॉली की बात नहीं हो रही है यहाँ पे। तो एक ICF कोच में ब्रेक शू और ब्रेक पैड की संख्या 16 होती है। इसका मतलब ये हुआ कि एक ट्रॉली के अंदर 8 होती है और दोनों ट्रॉली मिला के 16 ब्रेक शू और ब्रेक पैड होते हैं। यहाँ पे याद रखने के लिए एक चीज आप और समझ सकते हैं कि जितने ब्रेक शू होंगे उतने ही ब्रेक पैड होंगे। तो या तो आप ब्रेक शू याद कर लीजिए कि 16 ब्रेक शू होते हैं, या फिर आप ये याद कर लीजिए कि 16 ब्रेक पैड होते हैं। तो जितने ब्रेक शू होंगे उतने ही ब्रेक पैड होंगे, या फिर जितने ब्रेक पैड होंगे उतने ही ब्रेक शू होंगे। एक ट्रॉली की बात की जाए तो 8 ब्रेक शू और 8 ब्रेक पैड होते हैं। चलते अगला सवाल देखते हैं। एक LHB कोच में ब्रेक सिलेंडर की संख्या कितनी होती है। अभी तक हमने ICF कोच की बात करी थी, यहाँ पे हम LHB कोच की बात कर रहे हैं कि एक LHB कोच में ब्रेक सिलेंडर की संख्या कितनी होती है। तो यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊं तो LHB कोच में ब्रेक सिलेंडर की संख्या 8 होती है, यानी कि पूरे एक कोच में 8 ब्रेक सिलेंडर होते हैं। और इसका मतलब ये भी हुआ कि एक ट्रॉली में 4 ब्रेक सिलेंडर होते हैं। जबकि अगर ICF की बात की जाए तो ICF में पूरे कोच में 4 ब्रेक सिलेंडर होते थे, जबकि यहाँ पे LHB में सिर्फ एक ट्रॉली में ही 4 ब्रेक सिलेंडर होते हैं। और पूरे कोच की बात की जाए तो इनकी संख्या 8 होती है। अगला सवाल, एक LHB कोच में ब्रेक पैड की संख्या कितनी होती है, और इसका राइट आंसर देख लेते हैं। एक LHB कोच में ब्रेक पैड की संख्या 32 होती है। यहाँ भी ये ICF से ज्यादा है, ICF में 16 होते थे जबकि LHB कोच में 32 होते हैं। और अगर एक ट्रॉली की बात की जाए तो एक ट्रॉली में ब्रेक पैड की संख्या 16 होती है। अगला सवाल, एक ICF कोच में डीबी की संख्या कितनी होती है। डीबी बहुत इंपॉर्टेंट है, डिस्ट्रीब्यूटर वाल्व होता है और ब्रेकिंग सिस्टम का सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। ये ब्रेकिंग सिस्टम का दिमाग कह सकते हैं। अगर इसके अंदर थोड़ी भी प्रॉब्लम आई तो पूरा ब्रेकिंग सिस्टम खराब हो जाता है और उसमें बड़ी समस्या आ जाती है। तो ये डीबी बहुत सेंसिटिव चीज होता है और एक आईसीएफ कोच में डीबी की संख्या एक होती है। एक एलएचबी कोच में डीबी की संख्या कितनी होती है? तो एक एलएचबी कोच में डीबी की संख्या एक होती है, यानी कि हर रोलिंग स्टॉक के अंदर एक ही डीबी होता है, चाहे वो आईसीएफ हो, चाहे वो गुड्स हो, चाहे वो एलएचबी हो, किसी भी कोच में सिर्फ एक ही डीबी होता है, चाहे वो एसी हो, नॉन एसी हो, गुड्स हो, कुछ भी हो, एक ही डीबी होता है जिसको डिस्ट्रीब्यूटर वाल्व कहते हैं और ये काफी सेंसिटिव होता है। एक सिंगल पाइप कोच में एयर होस की संख्या कितनी होती है? एयर होस की संख्या एक सिंगल पाइप कोच में कितनी होती है? तो देखिए सिंगल पाइप कोच में एयर होस की संख्या दो होती है, लेकिन दोनों एंड में ये एक एक होते हैं। टोटल अगर एक कोच की बात की जाए तो टोटल एक कोच में दो एयर होस होते हैं जो कि दोनों ही बीपी होते हैं, यानी कि ब्रेक पाइप होते हैं, और ये दोनों एंड में एक एक होते हैं, तो टोटल दो हो गए। अगर एक एंड की बात की जाए तो एक एंड में एक होता है और दूसरे एंड में एक होता है, तो दोनों मिला के ये दो होते हैं। अगला सवाल, ट्विन पाइप ब्रेक वाले कोच में एयर होस की संख्या कितनी होती है? यानी कि ऐसे कोच जिसमें ट्विन पाइप ब्रेकिंग सिस्टम लगा हुआ है उसमें होस की संख्या कितनी होती है? तो ऐसे में चार होती हैं। कोच के एक एंड में दो एयर होस होते हैं जिनमें एक बीपी तथा एक एफपी होता है। ठीक इसी प्रकार कोच के दूसरे एंड में भी दो होस पाइप होते हैं जिनमें एक बीपी तथा एक एफपी होता है। इस प्रकार कुल मिला के ट्विन पाइप वाले ब्रेक वाले कोच में टोटल चार होस होते हैं जिनमें दो एफपी और दो बीपी होते हैं। दोनों एंड में ये दो दो होते हैं जिनमें एक एफपी एक बीपी होता है और दूसरे एंड में भी एक एफपी और एक बीपी होता है। यहाँ एफपी का मतलब फीड पाइप होता है, बीपी का मतलब ब्रेक पाइप होता है। इनकी कलर कोडिंग भी होती है, आगे मैं आपको बताऊंगा। अगला सवाल, कोचिंग स्टॉक में बीपी और एफपी पाइप का डायमीटर कितना होता है? काफी इंपॉर्टेंट है कोचिंग स्टॉक में, ये कोचिंग स्टॉक की बात हो रही है, गुड्स की नहीं। यहाँ पे कोचिंग स्टॉक में तो बीपी और एफपी का जो डायमीटर होता है 25 mm होता है, यानी कि ब्रेक पाइप और फीड पाइप का डायमीटर सेम होता है और ये 25 mm होता है कोचिंग स्टॉक के अंदर। अब यहाँ पे गुड्स स्टॉक की बात कर लेते हैं। गुड्स स्टॉक यानी मालगाड़ी में बीपी पाइप का जो डायमीटर होता है वो कितना होता है। मालगाड़ी में, मालगाड़ी के अंदर भी ट्विन पाइप होता है, लेकिन ज्यादातर मालगाड़ी अभी सिंगल पाइप से चलती है, तो इसलिए हम यहाँ पे सिर्फ बीपी पाइप की बात कर रहे हैं। तो देखिए मालगाड़ी में बीपी पाइप का जो डायमीटर होता है वो बत्तीस एम एम होता है, जबकि यहाँ पे आप देखेंगे तो जो कोचिंग के स्टॉक्स थे यानी जो पैसेंजर ट्रेनें हैं उनका अलग है, जबकि मालगाड़ी का अलग है। अगला सवाल, एमआर में कितना प्रेशर रहता है तथा एमआर का फुल फॉर्म क्या होता है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एमआर में कितना प्रेशर रहता है तथा एमआर का फुल फॉर्म कितना होता है। तो देखिए एमआर में जो प्रेशर होता है आठ से दस किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर होता है और एमआर का फुल फॉर्म होता है मेन रिजर्वायर। ये एक तरह का टैंक होता है जो इंजन के अंदर होता है। आप सबको पता है कि जो हमारे ट्रेन में जो ब्रेकिंग सिस्टम है वो कंप्रेस्ड एयर से ब्रेक लगता है। तो हमारे ट्रेन के इंजन में एक कंप्रेसर होता है जो कि कंप्रेस्ड एयर बनाता है और उसको एक टैंक में स्टोर करता है। उसी टैंक को एमआर कहते हैं, जिसको कि मेन रिजर्वायर उसका फुल फॉर्म होता है। इस टैंक के अंदर आठ से दस किलोग्राम सेंटीमीटर पर सेंटीमीटर स्क्वायर का उसमें प्रेशर स्टोर किया जाता है। अगला सवाल, बीपी में कितना प्रेशर रहता है तथा बीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? अब बीपी हमारे जो कोच होते हैं उनके अंदर या फिर जो हमारे जो भी हमारे रोलिंग स्टॉक है उसके बीपी पाइप की यहाँ बात हो रही है। तो बीपी में पांच किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर का प्रेशर रहता है और बीपी का फुल फॉर्म होता है ब्रेक पाइप। बीपी का कलर कोड क्या होता है, ये काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए बीपी का कलर कोड ग्रीन होता है।
अगर आपको कोई भी एंगल कॉक या कोई भी पाम अगर आपको ग्रीन दिखता है तो इसका मतलब होता है कि वो बीपी का है, या फिर कोच के नीचे जो भी हमारे पाइप हैं जो एयर ब्रेक सिस्टम से जुड़े हुए हैं उन पाइप में अगर आपको कोई ग्रीन कलर का पाइप दिखता है तो इसका सीधा सा मतलब है कि वो बीपी पाइप है। आपको ये कलर कोडिंग बहुत ध्यान से याद रखनी होगी। एफपी में कितना प्रेशर रहता है तथा एफपी का फुल फॉर्म क्या होता है। अभी तक हमने बीपी देखा था ब्रेक पाइप, अब हम यहाँ एफपी देखेंगे। एफपी में 6 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर का प्रेशर रहता है और एफपी का फुल फॉर्म होता है फीड पाइप। जिन गाड़ियों के अंदर ट्विन पाइप ब्रेकिंग सिस्टम है उसमें ये एफपी होता है और इसके अंदर 6 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर का प्रेशर होता है और इसका फुल फॉर्म होता है फीड पाइप। एफपी का कलर कोड क्या होता है? जैसा अभी हमने बीपी का कलर कोड देखा था जो कि ग्रीन होता था, यहाँ पे एफपी का भी कलर कोड होता है, यानी कि कलर देख के आप पहचान सकते हैं कि पाइप एफपी है या बीपी है। तो एफपी का कलर कोड व्हाइट होता है, सफेद होता है। अगला सवाल, सीआर में कितना प्रेशर होता है तथा सीआर का फुल फॉर्म क्या होता है। देखिए सीआर बहुत इंपॉर्टेंट है और ये डीबी के साथ रहता है, डीबी के साथ सीआर जुड़ा होता है। सीआर में पांच किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर का प्रेशर रहता है। तो सीआर का फुल फॉर्म कंट्रोल रिजर्वायर होता है और ये हमारे डीबी के साथ जुड़ा होता है। सीआर में पाँच किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर का प्रेशर होता है और सीआर का फुल फॉर्म होता है कंट्रोल रिजर्वायर। अगला सवाल देख लेते हैं, कोचिंग स्टॉक में एआर यानी एक्सिलरी रिजर्वायर की कैपेसिटी कितनी होती है। तो यहाँ पे देखिए ये जो एआर होता है ये कोच के नीचे लगा हुआ होता है, बड़ा सा टैंक ड्रम जैसा आपको दिखेगा और ये हर कोच का कैपेसिटी इसका अलग है, मतलब कि ये एलएचबी में अलग साइज का आता है, आईसीएफ में अलग साइज का आता है और गुड्स में अलग साइज का आता है। तो यहाँ पे हम कोचिंग स्टॉक आईसीएफ की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे आईसीएफ में एआर जो एक्सिलरी रिजर्वायर है इसकी कैपेसिटी 200 लीटर होती है। अगला सवाल देख लेते हैं, कोचिंग स्टॉक में सीआर यानी कंट्रोल रिजर्वायर की कैपेसिटी कितनी होती है। तो यहाँ पे अभी हमने देखा था सीआर का प्रेशर कितना होता है, अब यहाँ पे हम इसकी कैपेसिटी देखेंगे। तो कोचिंग स्टॉक में सीआर यानी कंट्रोल रिजर्वायर की जो कैपेसिटी है आईसीएफ में 9 लीटर और एलएचबी में 6 लीटर होती है, यानी कि आईसीएफ में 9 लीटर और एलएचबी में 6 लीटर होती है। अगला सवाल, कोचिंग स्टॉक का ब्रेक एप्लीकेशन टाइम कितना होता है, यानी ब्रेकिंग का जो टाइम होता है कोचिंग स्टॉक के अंदर वो कितना होता है। देखिए यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बता दूं, जो भी ये सवाल जवाब है ये मैंने कहीं से पढ़ा है, कुछ बुक्स में पढ़े हैं, कुछ रेल एम्प्लॉयज से बातचीत में मुझे पता चली है जानकारी। आप इसको आरडीओ से सर्टिफाई कोई जानकारी ना समझे, ये सिर्फ जानकारी बांटने के लिए मैंने वीडियो बनाई है। यहाँ पे कोई ये आरडीएसओ या फिर ये रेलवे का कोई सर्टिफाइड वीडियो नहीं है, आप ये ना समझे ये, ये रेलवे का मैनुअल वीडियो नहीं है या फिर ये मैनुअल जानकारी नहीं है। अगर आप रेल स्टाफ है, रेल एम्प्लॉय हैं तो आप अपने मैनुअल बुक को देखें, वहां जो चीज लिखा है उसी का भरोसा करें और अपने मैनुअल बुक को पढ़ें, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो कोचिंग स्टाफ का जो कोचिंग स्टॉक है इसका ब्रेक एप्लीकेशन टाइम कितना होता है, यानी कि ब्रेकिंग का टाइम कितना होता है। तो यहाँ पे देखिए कोचिंग स्टॉक का जो ब्रेकिंग एप्लीकेशन टाइम है तीन से पांच सेकंड होता है, यानी कि तीन से पांच सेकंड के अंदर ब्रेक लग जाता है। अगला सवाल देख लेते हैं, कोचिंग स्टॉक का ब्रेक रिलीज टाइम कितना होता है, यानी कि ब्रेक रिलीज कितने टाइम में हो जाता है कोचिंग स्टॉक का। तो कोचिंग स्टॉक का ब्रेक रिलीज टाइम होता है पंद्रह से बीस सेकंड, यानी कि पंद्रह से बीस सेकंड के बीच में ब्रेक रिलीज हो जाना चाहिए। और अगर इतने देर के बीच में ब्रेक रिलीज नहीं होता है तो फिर देखा जाता है कि आखिर प्रॉब्लम कहाँ है और फिर उसका समाधान किया जाता है। आईसीएफ कोच का पिस्टन स्ट्रोक कितना होता है, काफी इंपॉर्टेंट सवाल है पिस्टन स्ट्रोक। अगर आप एग्जाम वगैरह डिपार्टमेंटल एग्जाम देते हैं, सीएनडब्ल्यू स्टाफ हैं, तो ये सब सवाल जवाब आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं।
आप इन सबको बिल्कुल याद कर लीजिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल जवाब है। ICF कोच का पिस्टन स्ट्रोक बत्तीस एम एम होता है। LHB कोच का पिस्टन स्ट्रोक कितना होता है, ये हमारा अगला सवाल है, इसका आंसर देख लेते हैं। LHB कोच का जो पिस्टन स्ट्रोक है वो इक्कीस एम एम होता है। अगला सवाल देखते हैं। अब यहाँ पे ये है box N, BCN, UIC trolley का पिस्टन स्ट्रोक कितना होता है, box N, BCN, BCN, BRN या फिर box N, HL, BO, BRN, B, BTPN, BBZI, इन सब का पिस्टन स्ट्रोक कितना। अगर आप इन सब सवालों के जवाब चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है जहां पे इन सब के जवाब मिल जाएंगे। और ऊपर मैंने जितने भी अभी आपको सवाल जवाब दिखाए हैं या जो भी इस वीडियो के अंदर मैंने सवाल जवाब लिए हैं वो सारे सवाल जवाब भी आपको वहां से मिल जाएंगे। आप वहां से पढ़ सकते हैं, उनको कॉपी कर सकते हैं या फिर सेव कर सकते हैं अपने मोबाइल या फिर अपने लैपटॉप कंप्यूटर में। तो अगर ये पूरी रेलवे की जानकारी आप चाहते हैं तो नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाइए वहाँ क्लिक करिए, आपको ये सारे जवाब, सवाल जवाब टेक्स्ट के रूप में भी आपको मिल जाएंगे। तो आपको ये जानकारी कैसे लगी कमेंट करके बताइएगा। अगर आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट करके बताइएगा, अगले वीडियो में मैं इन सारे सवालों को फिर ले लूंगा। अगर आपका कुछ सवाल है रेलवे से जुड़ा हुआ या फिर अगर आपके पास कोई जानकारी है तो भी आप कमेंट करके बताइए ताकि मैं अगले वीडियो में उसको भी ऐड कर सकूं। तो ये आज के कुछ बेसिक सवाल जवाब थे एयर ब्रेक सिस्टम से जुड़े हुए। आगे के वीडियोस में काफी एडवांस सवाल जवाब भी लूंगा और भी बहुत सी रेल की जानकारी आपको मिलती रहेंगी, इसलिए वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।